तो दोस्तों अगर आप लोन लेने की सोच रहे हो तो आज के इस वीडियो में आपको EMI और EDI में क्या अंतर होता है इस पर पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। वैसे EDI का मतलब तो आप अगर आप गूगल पर सर्च करोगे तो इसका काफ़ी ज़्यादा मतलब आपको निकल के आएगा, लेकिन हम पर्सनल लोन के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। देखो हम क्या करते हैं कि एप्लीकेशन से लोन ले लेते हैं और वहाँ पर कहीं-कहीं लिखा रहता है कि EMI आपकी इतनी कटने वाली है और कहीं-कहीं लिखा रहता है आपकी EDI इतनी कटने वाली है, लेकिन हमको ये पता नहीं चलता। कभी-कभार क्या होता है, देखो जो लोग जानते हैं वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, जो लोग नहीं जानते हैं मैं उसके लिए वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। देखो EMI क्या होती है, जब हम कभी भी लोन लेते हैं किसी भी ऐप से, तो मान के चलो हमने एक दस हज़ार का लोन लिया, एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ मैं। अब वो दस हज़ार रुपये हमने तीन महीने के लिए लिया, इसकी जो EMI है वो है पैंतीस सौ रुपया, ठीक है, पैंतीस सौ रुपया गुणे तीन, ठीक, EMI। तो अब हम इसको बोलेंगे, EMI का मतलब होता है कि मंथली बेसिक पे इंस्टॉलमेंट कटेगी, ठीक है। जो मंथली बेसिक पे आपकी इंस्टॉलमेंट होगी वो होगी दोस्तों पैंतीस सौ रुपये की। अब कई एप्लीकेशन में क्या होता है, वहाँ पर लिखा है EDI, जैसे कि भारत पे की बात करें हम, भारत पे में जो अभी हम लोन लेते हैं वो EDI में देता है, ठीक है, EMI में, EMI में नहीं, EDI में देता है। अब EDI क्या होता है, काफ़ी लोगों को यही पता नहीं रहता। तो भैया EDI का मतलब होता है डेली बेसिक इंस्टॉलमेंट। समझा देता हूँ मैं। जैसे मान के चलो आपने दस हज़ार रुपये का लोन लिया, अब इस ये जो लोन है आपने तीन महीने के लिए लिया, तो डेली बेसिक पे कितना पैसा पड़ेगा वो वहाँ पर कैलकुलेट होगा। जैसे कि पैंतीस सौ रुपये का आ, जो है महीना पड़ा, दस हज़ार में पैंतीस सौ का महीना पड़ा एक एग्जाम्पल के तौर पे, तो दिन का कितना हुआ, ठीक है, बारह तीन छत्तीस, मतलब कि एक सौ पंद्रह पैंतालीस सत्रह सोलह सौ पचास रुपये, मतलब एक सौ सौ एक सौ साठ पॉइंट पचास पैसा, ठीक, सोलह तीन अड़तालीस, ठीक है ना। तो सोलह तीन अड़तालीस मतलब कि एक सौ साठ रुपया प्रतिदिन का आपका कटेगा। EDI का मतलब होता है। काफ़ी लोग क्या करते हैं कि अप्लाई कर देते हैं, लेकिन जब वो पैसा बैंक में आता है उसके बाद वो क्या करते हैं, पैसे निकाल के खर्च कर लेते हैं। जब उनको पता चलता है कि भैया यहाँ पर तो मंथली बेसिक पे नहीं डेली बेसिक पे EMI काटी जा रही है, फिर वो पैसा कहाँ से लाएंगे, तकलीफ में पड़ जाएंगे। इसलिए मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, कभी भी किसी एप्लीकेशन से लोन लो, अगर वहाँ पर EMI लिखा हो तो समझ जाइएगा कि महीना पे हमको इतना पे करना है जितना वहाँ पर लिखा है। और अगर EDI लिखा है, EMI की जगह पे EDI लिखा है, तो समझ जाओ भैया डेली बेसिस पे जो पैसे कटने वाले हैं तो आपको उतना पैसा मेंटेन बनाना पड़ेगा जितना उन्होंने बताया है।
ठीक है, तो यही मुझे बताना था। काफ़ी लोग को यही कंफ्यूजन हो रहा था कि भैया EDI का मतलब क्या होता है, EMI का मतलब क्या होता है। तो भाई यही है, EDI लिखा होगा तो डेली बेसिस पे इंस्टॉलमेंट कटने वाली है, EMI लिखा होगा तो मंथली बेसिस पे इंस्टॉलमेंट कटेगी। अब वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर सकते हैं, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और हाँ दोस्तों, अगर आपके मन में कोई और सवाल है तो बिंदास कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं आपका भाई पूरी हेल्प करूंगा, जितना मुझसे हो सकेगा मैं पूरी हेल्प करके आपकी मदद करूंगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।